नमस्कार, Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे हिंदी में रस, जो सभी क्लासों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो क्लास नौ, दस, ग्यारह, बारह में हर साल परीक्षा में पूछा जाता है। आज हम लोग पढ़ेंगे रस में सबसे आसान परिभाषा। तो रस किसे कहते हैं? तो रस की परिभाषा ध्यान से सुनेंगे तो याद हो जाएगा। जब हम लोग कहानी को जब पढ़ते हैं या अथवा नाटक को देखते हैं तो हमारे शरीर में क्या आता है? आनंद आता है। कहानी को पढ़कर अथवा नाटक को देखकर जो हमारे शरीर में आनंद आता है उसी को रस कहते हैं। जब हम लोग कहानी कोई पढ़ते हैं तो हमारे शरीर के अंदर आनंद आता है, या कोई नाटक को देख देखते हैं तो हमारे शरीर में आनंद आता है, उसी को क्या कहते हैं? रस कहते हैं। तो रस कितने प्रकार के होते हैं? रस जो होते हैं नौ प्रकार के होते हैं। रस कितने प्रकार के होते हैं? तो रस याद करिए नौ प्रकार के होते हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे नौ रसों के बारे में और नौ रसों की परिभाषा, एक रस से नौ रस की परिभाषा बनाना सिखाएंगे। बस आपको अस्थाई भाव याद रख लीजिए। तो सबसे पहला हमारा जो रस है वह श्रृंगार रस है, दूसरा जो है वीर रस है, तीसरा करुण रस है, चौथा हास्य रस है, रौद्र रस है, भयानक रस है, वीभत्स रस है और अद्भुत रस है, और लास्ट जो रस है वह शांत रस है। टोटल नौ रस हैं। नौ रसों का अस्थाई भाव क्रमशः श्रृंगार रस का अस्थाई भाव क्या होता है? तो रति होता है। वीर रस का अस्थाई भाव उत्साह होता है। करुण रस का अस्थाई भाव शोक होता है। हास्य का हास होता है। क्रोध का क्रोध होता है। भयानक का भय होता है और विभत्स वीभत्स रस का जुगुप्सा या घृणा होता है। अगला जो है अद्भुत रस, अद्भुत रस का स्थायी भाव विस्मय होता है और शांत रस का स्थायी भाव निर्वेद होता है। इस अस्थाई भाव को अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और इस अस्थाई भाव को याद कर लीजिए। यदि अस्थाई भाव आपको याद हो गया तो समझिए हमें नौ रस की परिभाषा भी याद हो गया। बस बनाना सीखना है कि जब अस्थाई भाव जब याद करिएगा तो समझिए हमें रस याद है, संपूर्ण रस की हमारा तैयारी हो जाएगा। तो लेकिन सबसे पहले हम लोग रस के बारे में पढ़ने से पहले तो।
इसकी अस्थाई भाव पहले याद कर लें। तो आज हम लोग बताएंगे कि श्रृंगार रस और वीर रस जो है क्लास नाइन्थ में बहुत आईएमपी है, जो हर साल पूछता है। कक्षा नौ में दो रस याद कर लीजिए, कौन कौन पूछेगा, तो श्रृंगार रस और वीर रस पूछता है। और कक्षा दस में कौन सा रस आईएमपी है, तो करुण रस और हास्य रस। नाइन्थ में दो रस पढ़ पढ़ना है और दस में दो रस पढ़ना है, करुण रस और हास्य रस। क्लास दस में हर साल पेपर में आता है दो नंबर में। अब उसके बाद से शेष जो रस बचे हैं वह इंटर में सभी रसों को तैयार रखना पड़ेगा। श्रृंगार रस, वीर रस, करुण रस, हास्य रस, रौद्र रस, सभी रसों को इंटर वाले बच्चे सभी लोग तैयार करेंगे और नाइन्थ वाले बच्चे सिर्फ श्रृंगार रस और वीर रस याद करेंगे। और हाई स्कूल वाले बच्चे जो हैं करुण रस और हास्य रस परीक्षा में हर साल परीक्षा में पूछा जाता है। इसे अच्छे से अपने कॉपी में जरूर नोट करिएगा। तो अब हम लोग पढ़ेंगे श्रृंगार रस। अब देखिए एक रस से नौ रस की परिभाषा बनाना सिखाएंगे, कैसे रस की परिभाषा बनता है। बस इतना शब्द को याद रखना है कि विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से। अब यहाँ पे देखिए विभाव अनुभाव संचारी भाव के सहयोग से, बस यहीं पे बदलना है। अब यहाँ पर हमको किस रस का बोलना है, श्रृंगार रस का। तो श्रृंगार रस का अस्थाई भाव क्या बताए थे ऊपर, श्रृंगार रस का अस्थाई भाव रति होता है। तो रति को यहाँ रति लिख देंगे, रति नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे श्रृंगार रस कहते हैं। बस यहीं पर बदले, हर उत्तर में यहीं पर बदलाव होगा। श्रृंगार रस में रति बोलेंगे, वीर रस में यहाँ पर आपको उत्साह बोलेंगे, करुण रस में यहाँ पर शोक बोलेंगे, हास्य रस पर यहाँ पर हास्य बोलेंगे। समझिए हमें नौ रस की परिभाषा याद हो गया। बस इतना याद कर लीजिए कि विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से, अब बस यहाँ अस्थाई भाव जिस रस का पूछेगा उस रस का अस्थाई भाव यहाँ पे रखना है और यहाँ जहाँ रति है वहीं पर अस्थाई भाव रख देंगे और यह नामक रस में बदल जाएगा और उस रस का नाम रख देंगे। तो श्रृंगार रस समझ में आ गया होगा। अब इसी तरह सभी रसों की परिभाषा बनाना है। तो श्रृंगार रस को परिभाषा एक बार और बोल रहे हैं, विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से रति नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे श्रृंगार रस कहते हैं। तो यहाँ समझ में आ रहा होगा श्रृंगार रस कैसे परिभाषा बनाया जाता है। इसी तरह भी वीर रस का भी परिभाषा बनाया जाएगा, सेम परिभाषा है लेकिन उदाहरण अलग अलग है। अब यहाँ पे उदाहरण श्रृंगार रस का परिभाषा का जो उदाहरण है, उदाहरण भी परीक्षा में लिखना होता है, इसलिए इस उदाहरण को आप लोग याद कर लीजिएगा। यह उदाहरण है कर मुदरी के आरसी, कर मुदरी के आरसी प्रतिबिंब प्रतिबिंबित पयोपाई, अपीठ दिए निधरक लखे इकट इकट्टी इकटक दीठ लगाई। इसे इसे आप अपने कॉपी में ज़रूर नोट करिएगा। इस एग्जाम्पल को, ये श्रृंगार रस का जो उदाहरण है, इस श्रृंगार रस जब पेपर में नाइन्थ वाले बच्चे और बारह वाले बच्चे जब पेपर में श्रृंगार रस पूछेगा तो इस उदाहरण को लिख देंगे तो आपका दो नंबर मिल जाएगा। अब अगला हमारा रस है वीर रस। अब वीर रस में अब देखिए यहाँ पे वीर जब नाम से पता चल रहा वीर, वीर का मतलब उत्साह। अब यहाँ बोलेंगे विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से, बस यहाँ पे इसके पहले क्या बोले थे, रति बोले थे। अब क्या बोलना है, उत्साह। उत्साह नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे वीर रस कहते हैं। वीर रस का अस्थाई भाव क्या होता है, तो उत्साह होता है। उत्साह नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसी को वीर रस कहते हैं। जहाँ उत्साह की बात होती है वहाँ समझिएगा वीर रस की बात हो रही है। जैसे अब यहाँ एग्जाम्पल से देखिए, एग्जाम्पल से पता चलेगा कि यहाँ उत्साह की बात हो रही है। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ हो कि सिंध की दहाड़ हो। बताइए कितना आसान परिभाषा है। यहाँ पर परिभाषा पढ़ने से लग रहा है कि हमारे शरीर में उत्साह उत्पन्न हो रहा है। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ हो कि सिंह की दहाड़ हो। इसे रस से पढ़ने से क्या लग रहा है, हमारे शरीर में उत्साह हो रहा है, ऐसा लग रहा है। तो वीर रस समझ में आ गया होगा कि वीर रस का अस्थाई भाव जो होता है उत्साह होता है। और ये वीर रस का जो है एग्जाम्पल है, उदाहरण है। इस उदाहरण को अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। अब ये समझिए नाइन्थ में दो रस पूछे पेपर में आता है, श्रृंगार रस और वीर रस। तो नाइन्थ वाले बच्चे श्रृंगार रस और वीर रस को अपने कॉपी में जरूर नोट कर लें। अब हम दस में अब आ गए। दस वाले बच्चे को करुण रस और हास्य रस, दो रस एकदम आईएमपी है जो हर साल के पेपर में आता है। अब देखिए परिभाषा बनाना एकदम आसान है। जो परिभाषा श्रृंगार रस में बोलेंगे वही परिभाषा वीर रस में, करुण रस में, हास्य रस में बोलना है। सेम परिभाषा है, लेकिन आपको खाली अस्थाई भाव बदलना है। अब हम करुण रस की परिभाषा बोल रहे हैं। विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से शोक। अब यहाँ शोक की बात है, शोक का मतलब दुख की बात है। यहाँ यहाँ दुख की बात हो रही है, यहाँ पर स्थायी भाव रस में बदल जाए। विभाव अनुभाव संचारी भाव के सहयोग से शोक नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाए, उसे करुण रस कहते हैं। तो करुण रस किसे कहते हैं, समझ में आ गया होगा। जहाँ पर उसका जो अस्थाई भाव है करुण रस का, वह शोक होता है, वहाँ दुख की बात होती है। अब इस पंक्ति जो नीचे दिया गया है इसे पढ़ने से लगेगा कि हमें दुख की बात है। अब देखिए लिखा है, प्रियपति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, प्रियपति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधि डूबी का सहारा कहाँ है। इसे पढ़ने से लग रहा है कि कोई एकदम दुख की बात कही जा रही है। यह जो करुण रस का जो उदाहरण है, इसमें दुख की बात को इसमें बताया गया है। इस इस उदाहरण को अपने कॉपी में लिखकर ऐसे अच्छे से तैयार कर लीजिए। करुण रस समझ में आ गया होगा। करुण रस का अस्थाई भाव जो होता है वह शोक होता है। अगला हम लोग पढ़ेंगे हास्य रस। हास्य रस की परिभाषा जानकारी रखेंगे। विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से हास। अब देखिए हास्य रस का अस्थाई भाव ऊपर भी बताए थे कि हास्य रस का अस्थाई भाव हास होता है। हास नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे हास रस कहते हैं। यहाँ हंसने की बात हो रही है। अभी ऊपर करुण रस की बात कर चल रहा था कि वहाँ शोक की बात था, दुख की बात था, और इस रस में हंसने की बात हो रही है। ऐसा एग्जाम्पल लिखेंगे जिसमें हँसी होना चाहिए। अब यहाँ पर एग्जाम्पल देखेंगे, हँसी हँसी भांज देखी दुल्ह दिगंबर को। यहाँ हँसी हँसी भाज देखी दुल्ह दिगंबर को, पाहुनी जो आवे हिमाचल के उछाह में। तो यह जो उदाहरण से पढ़ने से लग रहा है यहाँ हंसने के बात कहा गया है। यहाँ हास्य रस का परिभाषा समझ में आ गया होगा। इस हास्य रस की परिभाषा अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। हास्य रस का अस्थाई भाव क्या होता है? तो हास्य होता है। अगला हम लोग जो रस पढ़ेंगे वह रौद्र रस है। रौद्र रस किसे कहते हैं? अब यहाँ देखेंगे विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से, इतना तो सब में बोलना है, नौ रसों में बोलना है, बस यहाँ पे बदलेगा। अब यहाँ पे रोध जो है, रोध है तो रोध का अस्थाई भाव क्या होता है? क्रोध होता है। क्रोध नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे रौद्र रस कहते हैं। विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से क्रोध नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाए, उसे रौद्र रस कहते हैं। अब यहाँ क्रोध शब्द, ऐसा एग्जाम्पल देंगे जिसमें क्रोध शब्द होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे क्रोध की बात हो रही है। उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा, उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा, मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा। यहाँ देखिए क्रोध शब्द आया है, जहाँ क्रोध शब्द आएगा तो समझ जाइएगा वह रौद्र रस है। तो उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा, मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा, यह रौद्र रस का उदाहरण है। अब हम लोग पढ़ेंगे भयानक। भयानक भय।
इसका अस्थाई भाव भय होता है। अब इसका परिभाषा कैसे बनाएंगे? विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से भय नामक अस्थाई भाव, भय नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे भयानक रस कहते हैं। विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से, बस यहाँ भय बोलना है, भय नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे भयानक रस कहते हैं। उदाहरण, अब यहाँ उदाहरण लिखेंगे। अब उदाहरण ऐसा उदाहरण रहेगा जिसमें भय होना चाहिए। अब अगला उदाहरण जो हमारा, जो अभी इसके बैक में जो उदाहरण पढ़े थे वहाँ क्रोध की बात था, यहाँ उदाहरण जो दिया गया है यहाँ पर आपको आपका उदाहरण भय की बात होनी चाहिए। उधर गरजती सिंधु लहरिया, अब लिखेंगे उधर गरजती सिंधु लहरिया, कुटिल काल से जालोसी, चली आ रही है फेन उगलती फन फैलाए व्यालोसी। यह उदाहरण में पढ़ने से लग रहा है भय की बात कही गई है, तो यह उदाहरण भय भयानक रस का है। इसे कॉपी में जरूर नोट करके इसे तैयार कर लीजिए। अगला जो हम लोग पढ़ेंगे रस, वह है बीभत्स रस। बीभत्स रस का अस्थाई भाव घृणा होता है। घृणा की बात करेंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से घृणा नामक या जुगुप्सा, उसका दो नाम है, घृणा कहेंगे या जुगुप्सा कहेंगे, नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे बीभत्स रस कहते हैं। अब यहाँ पर ऐसा शब्द का बात किया जाएगा जिसमें हम लोग घृणा की बात करेंगे। अब यहाँ घृणा होना चाहिए। जैसे अब यहाँ पर उदाहरण में, आंखें निकाल कर उड़ जाते क्षण भर, उड़कर आ जाते सौ। अब जो जैसे युद्ध जहाँ होता है वहाँ बहुत लोग मरे होते हैं, वहाँ का यह बात कही गई है। आंखें निकाल कर उड़ जाते हैं क्षण भर, उड़कर आ जाते सौ, जीभ ची खींच कर कौवे चुभला चुभला कर खाते भोजन के श्वान, श्वान माने कुत्ते। अब लगे लगे मुर्दे पर मुर्दे लेटे। अब जहाँ पर युद्ध हुआ रहता है वहाँ जो जो व्यक्ति मरे होते हैं उस व्यक्ति को कौवे जो हैं चुभला चुभला करके खाते हैं। तो यहाँ क्या बात हो गई, घृणा की बात हो रही है। जो यहाँ कुत्ते जो होते हैं वह मुर्दों को यहाँ पर खींच खींच करके खाते हैं, यहाँ बात कही गई है। तो यहाँ घृणा की बात कही गई है। मांस चाट लेते थे चटनी सम बहते बेते, माने मांस को चटनी जैसे बना करके वो खा लेते थे। वो कौन? श्वान, श्वान मतलब कुत्ते, और कौन? कौवे, चुभला चुभला करके खाते हैं। तो इसमें क्या बात कही गई है? घृणा की बात कही गई है। अब हम अगला प्रश्न, अगला हमारा जो रस है अद्भुत रस।
अद्भुत रस के बारे में अध्ययन करेंगे। बहुत आसान परिभाषा इसका भी है। विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से विस्मय विस्मय नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे अद्भुत रस कहते हैं। बस यहीं पे परिभाषा में, हर परिभाषा में अस्थाई भाव खाली बदलना है, रस की परिभाषा याद हो जाएगा। बस उदाहरण को आपको याद करेंगे। अब यहाँ पर जो अद्भुत अद्भुत होना चाहिए, ऐसा अद्भुत कोई चीज़ दिखाई दो, अद्भुत हो, उसी को अद्भुत रस कहेंगे। जैसे मान लीजिए जब श्री कृष्ण जी मिट्टी को खा रहे थे तो यशोदा माँ ने कहीं श्री कृष्ण जी से क्या खा रहे हैं, मुँह बाओ। तो जब कृष्ण जी मुँह बाए तो उस मुँह में विश्व की माया पूरा दिखाई दिया, सकल विश्व की माया दिखाई देने लगा और जो माता थी वह चेतन रह गई। ये तो पूरा विश्व दिखाई दे रहा है उनके मुँह में। यहीं पर यह परिभाषा में उदाहरण लिखेंगे, देखी यशोदा शिशु के मुख में, देखी यशोदा माने यशोदा जी देखी शिशु के मुख में, शिशु माने श्री कृष्ण के मुख में सकल विश्व की माया, एकदम जो विश्व का सकल है उस मुँह में दिखाई दिया। क्षण भर को वह बनी अचेतन, अब क्षण भर के लिए सोचने लग गई अचेतन, हित न सकी कोमल काया। बताइए यह जो परिभाषा उदाहरण दिया गया है, इस परिभा उदाहरण में अद्भुत की बात कही गई है। जब कृष्ण जी के मुंह में पूरा आपका विश्व ही दिखाई देने लगा, सोचते रह गई महायशोदा। इसमें क्या परिभाषा से ही समझ में आ गया होगा कि इसमें अद्भुत बात कही गई है, अद्भुत रस है। अगला जो रस पढ़ेंगे वह रस जो है लास्ट रस है, वह शांत रस है। अब शांत रस का अस्थाई भाव क्या है, वह निर्वेद होता है। तो विभाव अनुभाव संचारी भाव के संयोग से निर्वेद नामक अस्थाई भाव रस में बदल जाता है, उसे शांत रस कहते हैं। तो शांत रस का अस्थाई भाव जब याद रहेगा तो आप इसकी परिभाषा बना लेंगे। अब शांत रस में क्या है, इसका उदाहरण। अब कबीर जी देखे हैं चक्की को। अब चक्की जब चलता है तो उसके अंदर कोई भी साबुत पदार्थ नहीं बचता है, उसको पीस देता है। तो लिखा है, लिखा गया यहाँ पर, चलती चाकी देख कर, चलती चाकी देख कर दिया कबीरा रोय, आ दुइये पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई। जब चक्की नाचता है उसके अंदर कोई भी पदार्थ खड़ा अगर रखते हैं तो वह साबुत बचता नहीं है। साबुत मतलब जो खड़ा पदार्थ है उसके अंदर नहीं बचता है, वो सब पिसा जाता है। इसी पे लिखे हैं कबीर जी, चलती चाकी चलती चाकी देख कर दिया कबीरा रोय, दुइये पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई। यह कौन रस है? तो शांत रस है। तो रस समझ में आ गया होगा। बस रस में ध्यान रखना है कि अस्थाई भाव यदि याद हो तो समझिए हमें नौ रस की परिभाषा याद है, बस उदाहरण अलग अलग। अब थोड़ा विशेष में याद रखेंगे।
सर्वश्रेष्ठ रस किसे कहते हैं? सर्वश्रेष्ठ रस जो होता है वह श्रृंगार रस होता है। श्रृंगार रस को सर्वश्रेष्ठ रस कहा जाता है। और रस का रसराज किसे कहते हैं या रसों का राजा किसे कहते हैं? तो श्रृंगार रस को रसों का राजा कहा जाता है। याद रखिएगा, ये कंपटीशन के पेपर में हमेशा पूछता है कि सर्वश्रेष्ठ रस कौन होते हैं, तो सर्वश्रेष्ठ रस जो होते हैं वह श्रृंगार रस होते हैं। श्रृंगार रस का जो होता है रसराज भी कहा जाता है या रसपति भी कहा जाता है। भरत मुनि ने रसों की संख्या कितने बताए थे? तो भरत मुनि ने रसों की संख्या आठ बताए थे, आठ माने थे। तो यह रस की परिभाषा समझ में आ गया होगा। अगला जो हमारा परिभाषा, अगला जो आएगा तो अलंकार आएगा। उस अलंकार वाले वीडियो को भी आप लोग जरूर देखिएगा। यदि रस आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा और एक ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।